नमस्का प्रेंड मैं हूँ चंदर प्रेल और दिखिया आज मैं बात करने जा रहा हूं एंजल वन लिमिटेट के उपर आप यहां पर देख सकते हैं जो इसका भी भाव है 2613 रुपे का अगर मैं इसकी मार्केट कैप की बात करूं तो 23,532 करोन का मार्केट कैप है 52 लो की बा 60 पी है वो 18 का है और इस्टाक का पी 20 का है तो ज्यादा इधर उदर नहीं है ठीक ठाक वेलू पर मिलना है कोई दिकत नहीं है डिविडेंट इल्ड बहुत ही सांदार है 1.53 का डिविडेंट इल्ड है फेस वेलू 10 रुपे का है आरोई लगवक 43.3 का है और अगर मैं यहां पे अर्निंग पर सेयर की बात करों तो 134 रुपे का अर्निंग पर सेयर है देखे इसके उपर थोड़ा सा करजा है 2541 करोड़ का और कैस फ्लो माइनस में है लेकिन कोई दिकत नहीं है यहां पे आप देखे पिछले 3 साल में इस स्टॉक ने 47 परसेंट का सेज यार रिटन द अध्या झ्यां है जो कि बहुत इसान्दर और अभी आपको यह इस टॉप्स होटी येक अच्छे लेबल पर मिला है करेक्ष mem Progress कि देखे अगर हमम नेक्स्ट इस यहां पर अगर मैं बात करूं profit and loss की तो आप profit and loss ज़रूर देखे क्योंकि आपको उससे अंदाजा एक लगे है तो है ना बहुत जानदार और यहां पर अगर हम सेर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो आप देखिए एफाइज के पास लगबग 18% के आसपास होल्डिंग है और डिया इसके पास लगबग 13.5% की होल्डिंग है और जो पब्लिक है उनके पास 32% और पर मोटर के पास 35% की होल्डिंग है बहुत ही सांदार स्टॉक है यह स्टॉक आपके वाच लिस्ट में जरूर होने चाहिए धन्यवाद